Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को ये बहुत ही प्यारा सा और स्वेटर डिज़ाइन बताने वाली हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख पा रही हैं। मैंने यह इस डिज़ाइन को बनाया है। ये वाइट एंड रेड कलर के ऊन में मैंने इस डिज़ाइन को अप्लाई किया है। आप अपने मन के अनुसार जो भी ये कलर अप्लाई करना चाहती हैं उसका बना सकती हैं। और ये देखिए बहुत ही छोटे छोटे बूटी के शेप में बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लग रहा है। तो इसे मैं आपको स्टार्टिंग से बना करके बताऊँगी कि कैसे आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। इस डिज़ाइन को आप गर्ल्स के स्वेटर में अप्लाई कर सकती हैं, बंडी वगैरह बना रही हैं तो फुल स्वेटर अगर बना रही हैं तो उसे एक ये वाला जो पैटर्न है उसे भी अप्लाई कर सकती हैं। बहुत ही प्यारा नज़र आने वाला है। टोपी में आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं, मौजे वगैरह में भी बना सकती हैं, स्कार्फ भी बना सकती हैं इस डिज़ाइन का। तो बहुत प्यारा सा ये डिज़ाइन है। आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाली हूँ कि कैसे ये आप ये बना सकती हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि मैं इसी तरीके के वीडियोज़ लेके आऊँ तो उसको नोटिफिकेशन आप तक आ जाएँगे और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकती हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। तो यहाँ पे मैंने कुछ फंदे निकाल लिए हैं और एक लाइन उल्टा बीन लिया है। बॉर्डर बनाने के बाद इसे बनाएँगी तो ठीक है, नहीं तो आप ऐसे भी बना सकती हैं जैसे कैप वगैरह में बनाती हैं। तो आपने जितने भी फंदे निकाले होंगे हंड्रेड या टू हंड्रेड जितने भी बंडी है तो कैप है उसी के अकॉर्डिंग आपने जितने फंदे बनाए होंगे उसके लिए आपको स्टार्टिंग से क्या करना होगा, तो पहले फंदे आप स्किप कर लीजिए और फाइव फंदे हमें बीनने हैं। देखिए one two three four and five, five फंदे हमें बीन लेने हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे टू फंदों का वन फंदा बना लेना है। कैसे बनाना है, तो ऊन हमारा पीछे ही रहेगा और इस तरीके से दो फंदों का हमें सीधा बीन करके एक फंदा बना लेना है। तो एक फंदा यहाँ पे घट गया तो इसे हमें यहीं पे एक बना लेनी है जाली दे करके फंदे। फिर एक सीधे फंदे बीनेंगे, फिर यहाँ पे वापस से एक जाली फंदा बनाएँगे और इसे हमें सीधा करके दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। देखिए वापस से हम एक और फंदा घटा रहे हैं तो ये हो गया, दो फंदा घट गया तो दो फंदा हमारे यहाँ पे बढ़ भी गया। तो अब हमें यहाँ से यहाँ तक के क्या करना है, एट फंदे बीच में लेने हैं। वन हो गया, two three four five six seven eight वाले फंदे में हमें क्या करना है, सेवन फंदे बीच में हमने बीना और एट वाले फंदे में हमें इस तरीके से दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। देखिए जब भी हम आठवां फंदा बीनेंगे तो दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे, फिर उनको ऐसे लपेटेंगे, एक फंदा सीधा बीनेंगे, वापस से ऊन को इस सिलाई में लपेटेंगे और इस वाले फंदे को सीधा करके दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। देखिए इस तरीके से हो गया। अब यहाँ पे हमारे पास सिक्स फंदे बच गए हैं तो इसे हमें सीधा ही बीन लेना है। One two three four five and six. Six फंदे सीधे बीन लेने के बाद ये फ़र्स्ट रो हमारा राइट साइड से कंप्लीट हो गया है। अब हमें सेकंड रो जो है बैक साइड से क्या करना है, देखिए सेकंड रो बैक साइड से हमें सभी फंदे उल्टे उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लेने हैं इस तरीके से।
देखिए ये जाली वाला फंदा है, इसे भी बीन लेना है। ये बीच वाला फंदा फिर से हमें जाली वाला फंदा है। तो इस तरीके से ही हमें कंटिन्यू कर लेना है बीन करके इस तरीके से। तो सेकंड रो हो गया कंप्लीट। अब वापस हम आ जाएँगे थर्ड रो में। तो थर्ड रो में हमें वापस से उसको रिपीट करना है, मगर यहाँ पे क्या करना है, ये तीन फंदे सीधे बीनने हैं और उससे पहले यहाँ घटाना है। देखिए कैसे करेंगे आप, पहले फंदे आप उतार लीजिए, उसके बाद फिर हमें यहाँ पे फोर फंदे बीनने हैं, वन टू थ्री एंड ये फोर। फोर फंदे में हमें क्या करना है, देखिए ये दो फंदे जो हमने यहाँ पे घटाया है, इसको ये दो फंदों को हमें एक फंदा बना लेना है ऐसे, और फिर यहाँ पे एक जाली बना लेना है, प्लस फंदा बनेगा। फिर one two and three, three फंदे को हमें बीनना है, वापस से यहाँ पे एक जाली बनाना है। उसके बाद फिर इस वाले फंदे को सीधा करके दो फंदों का एक फंदा इधर भी कर लेना है, घटा लेना है। तो इसी तरीके से आपको कंटिन्यू करना है। और यहाँ बीच में जो है सिक्स फंदे सेवन फंदे बीनने हैं। देखिए इस तरीके से सिक्स फंदे बीन लेने के बाद इधर भी वापस से हमें क्या करना है, दो फंदों का एक फंदा बना लेना है, फिर एक जाली बना लेनी है और इस वाले तीन फंदे को बीनना है। वन टू थ्री, थ्री फंदे को बीन लेना है। अगेन हमें यहाँ पे एक जाली बनानी है और ये देखिए इस वाले फंदे को सीधा करेंगे और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। देखिए इसी तरीके से बीन के हमें पूरा कंप्लीट कर लेना है और बैक साइड से भी उल्टा बीन के पूरा कर लेना है। देखिए ये हो गया राइट साइड। अब जो है ये बैक साइड से सभी फंदे इसी तरीके से उल्टे बीन लेते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पे दो जाली बनाए हैं, तो इसी प्रोसेस को इस्तेमाल करके एक जाली और बना लेना है और एक फंदा और बढ़ा लेना है। तो थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि कैसे करना है। देखिए अब यहाँ पे हमें जो है टू फंदे बीनने हैं, एक फंदे को स्किप करेंगे और ये टू फंदे हमें बीनना है। और ये देखिए ये जो लाइन जा रही है इस वाले फंदे को हमें दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। फिर यहाँ पे उनको ऐसे लपेटेंगे तो इसी तरीके से जाली बन जाएगा। अब जो है बीच में one two three four and five, five फंदे जो है सीधे बीनने हैं और उसके बाद फिर यहाँ पे जाली देना है और दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। देखिए इसी तरीके से इसे कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से तीन जाली यहाँ पे बन चुका है। देखिए एक दो तीन, वन टू थ्री, थ्री जाली यहाँ पे बन चुका है। अब हमें क्या करना है, इसे प्लेन ही बीनना है। यहाँ पे बीच में देखिए one two three four five, five gap है। तो अब हमें फोर सिलाई जो है दो सीधे के तरफ से दो उल्टे के तरफ से हमें ऐसे ही सिंपल ही बीन करके कंप्लीट कर लेना है। देखिए क्या करना है, इस तरीके से प्लेन ही बीनना है पूरा।
अब यहाँ पे जाली नहीं बनानी है हमें, सभी फंदे उल्टे सीधे ही बीन करके फोर सिलाई हमें कंप्लीट कर लेना है। तो ये फर्स्ट सिलाई हो गया प्लेन वाला, इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। राइट साइड से हो गया कंप्लीट। अब बैक साइड से इस तरीके से उल्टा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से फोर सिलाई हमने प्लेन ही बीन लिया है। देखिए इस तरीके से गैप हो गया। अब जो है वापस से आपको इसे रिपीट करना है, जो आपने यहाँ बनाया है उसी को हमें यहाँ से वापस से रिपीट करना है। ये सीधी वाली लाइन है, इसके दोनों साइड में हमें फंदे घटा के और एक एक फंदे बढ़ाते हुए इस पैटर्न को बार बार बनाते जाना है, जैसा कि यहाँ पे मैंने बनाया है। देखिए ये हो गया, इसे मैंने गैप दे करके फोर सिलाई, उसके बाद फिर मैंने बनाया, फिर वापस से बनाया है। अब क्या करना है, अब ये रेड वाले फंदे जो हैं इसे हमें बनाना है। तो अब हमें क्या करना है, सुई धागे उनको छोड़ देना है, अब सुई धागा ले लेना है। ये बड़े वाले सुई हैं जो उन आराम से आपका इन हो जाएगा इसमें। अब हमें क्या करना है, इसे लेना है और यहाँ ऊपर से इस वाले जो होल के ऊपर में यहाँ पे सिलाई को इन करना है, सुई को ऐसे लेंगे और इसे खींच लेंगे। अब हमें क्या करना है, देखिए इस तरीके से ये लेना है, फिर इधर से लाना है। पहले एक तरफ का हमें बना लेना है, देखिए इस तरीके से, फिर थोड़ा सा कम यहाँ से लेंगे नीचे से, वापस से। इस तरीके से। मैं आपको यहाँ पे सैंपल के लिए बस थोड़ा सा दिखा रही हूँ। तो देखिए फिर अब ये एक तरफ हो गया, अब दूसरी तरफ हमें बनाना है। तो दूसरे तरफ में भी हमें इस तरीके से लेना है और ये इन करना है, फिर वापस से इस तरीके से। देखिए ये हो गया, ये हो गया। अब यहाँ पे ऊन को यहाँ पे कट कर लीजिए आप। वापस से फिर हमें क्या करना है, यहाँ पे इस तरफ से लेकर के आना है और इसमें भी सेम प्रोसेस से हमें बना लेना है। देखिए पहले आधा हाफ में बनाएंगे, पहले इस साइड बना लेंगे। देखिए आपको जो भी कलर के ऊन से बनाना है आप इसमें बना सकती हैं, मगर जो है रेड एंड वाइट जो है बहुत ही प्यारा सा कलर है। देखिए इस तरीके से लेना। अब इस तरफ हमें बनाना है। देखिए तो इस तरीके से बना लीजिएगा। अब लेना है हमें मोती, जो कि आपको जहाँ से ऊन परचेस करेंगी वहीं पे आपको मिलेगा आराम से। अब क्या करना है, इस मोती को हमें इसमें लगाना है, जैसा कि यहाँ पे मैंने लगा करके दिखाया है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सुई लेना है। जो पतले वाले होते हैं पिको वाले, वो वाले सुई लेना है, क्योंकि उसमें आराम से मोती इन हो जाएंगे। तो फिर यहाँ पे सुई को लेना है और इस तरीके से मोती को इन कर लेना है। देखिए वापस से उसी जगह पे सुई को इन करेंगे और ये मोती को लगा देंगे। देखिए फिर वापस से हम इस तरफ लेकर के आएंगे और एक मोती ऐड करेंगे इस तरीके से, और वापस से उसी होल में सुई को इस तरीके से जोड़ देंगे। तो इसी तरीके से मैंने ये इस डिज़ाइन को बनाया है और ये बहुत ही प्यारा नज़र आ रहा है। देखिए आपको मैंने एक डिज़ाइन बना करके दिखाया है तो कुछ इस तरीके से नज़र आ रहे हैं, और जब आप ज़्यादा बना लेंगे तो देखिए कितना प्यारा सा ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन प्लस ये वीडियो पसंद आए होंगे। तो आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपने इस डिज़ाइन को किसके स्वेटर में अप्लाई किया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you.